नमस्कार दर्शकों, आप सबका स्वागत है JK24x7 में और मैं हूं अनिल शर्मा। इस वक्त मेरे साथ पूरी चैम्बर की टीम मौजूद है और क्या कुछ बड़ी जानकारी लेकर हाजिर हुए हैं और मैं चलिए इनसे बात करते हैं। मेरे साथ इस समय प्रधान मौजूद हैं। सबसे पहले तो सर आपका स्वागत है JK24x7 में।
Thank you.
सर, क्या कुछ नई जानकारी लेकर आप, आपकी तमाम पूरी टीम हमारे साथ मौजूद है, तो क्या कुछ नई जानकारी है?
देखिए, अभी सवा आठ बजे हैं और आप ये बात समझिए कि हमने इस दौरान में ये कोशिश की है, एक जो लोग हमारे परेशान थे, रात को बिज़नेस जो है नौ बजे के बाद बंद हो जाते थे, उसको लेकर के हम लोग कितने कंसर्न थे कि अभी तक हम लोग लगे हुए थे और अभी फाइनली वी आर सक्सेसफुल कि भाई ये नौ बजे का समय जो है वो ख़त्म हो गया है। लेकिन एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने जो बिज़नेस कम्युनिटी के लोग हैं उनको ये रिक्वेस्ट करिए हमारी तरफ से कि दस साढ़े दस बजे तक दुकानें जो हैं वो बंद हो जाएं। लेकिन देखिए, पिछले तीन चार दिन से लगातार डिफरेंट बाज़ार एसोसिएशन से फ़ोन आ रहे थे और इसी बात को लेकर के थे कि यार हम लोग जब जब तक हमारा कस्टमर चलना शुरू होता है तब हमारा जो है बिज़नेस जो है पुलिस बंद करवाने के लिए आ जाती है। तो उसी चीज़ को लेकर के हम लोग आज डिपकॉम साहब से भी मिले, डीसी मैडम से बात हुई वहाँ पर ही डिपकॉम साहब के ऑफिस में ही, और उसके बाद हम एसएसपी साहब के पास गए और फाइनली हमने इसको, इस चैप्टर को, नौ बजे के चैप्टर को क्लोज़ करवा दिया। ये मैं समझता हूँ कि सारी टीम ने मिल कर के एक अच्छा काम किया है और इससे जो हमारे बिज़नेस कम्युनिटी के लोग जो रात को परेशान होते थे उनको काफ़ी रिलीफ मिला।
सर, मेरा एक सवाल ये भी रहेगा, काफ़ी लंबे अरसे से अगर हम बात करें तो 4G से हमें वंचित रखा हुआ था, तो अब किस तरह से ट्रेडर्स की बात करें, पूरे इंडस्ट्री की बात करें, तो किस तरह से सुचारू रूप से 4G के बाद तमाम आपके कामकाज में जो बढ़ोतरी होगी और कहीं ना कहीं आपको भी डिजिटल मार्केटिंग में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होती थी, ट्रेडर्स को खासकर दिक्कत होती, तो क्या कुछ कहेंगे उसको लेकर अब?
जी बिल्कुल, आपके आपकी बात बिल्कुल सही है कि 4G नहीं होने की वजह से ट्रेडर्स जो हैं वो बहुत परेशान थे, क्योंकि ईबे बिलिंग का जो सबसे बड़ा मैटर था कि वो टू जी में ईबे बिल नहीं बनते थे और उसकी वजह से अथॉरिटीज़ जो हैं वो पेनल्टीज़ लगाती थी और हमारी जो है ये बड़ी देर से डिमांड चल रही थी। जब से हमने चार्ज लिया, एज ए प्रेसिडेंट मैंने लिया, मेरे टीम के बाकी के सदस्य भी आए, हमने एक बात को ज़रूर रखा कि हम 4G के लिए पूरी तरह से फाइट करेंगे और तब तक हमने डिपार्टमेंट से भी बात की कि 2G की वजह से जो ईबे बिलिंग नहीं हो रही है उसको पेनल्टी नहीं लगनी चाहिए और वो हमारी बात मानी भी गई। और आज जो है जिस तरह से यूनियन गवर्नमेंट ने 4G रिस्टोर किया है, we are thankful to our Prime Minister, our Home Minister और स्पेशली एलजी साहब, जिन्होंने पूरी कोशिश की है इस फोर जी को रेस्टोर करने के लिए। और मैं समझता हूँ कि इसका आने वाले दिनों में स्टूडेंट्स को, हमारी बिज़नेस कम्युनिटी को, इंडस्ट्री को बहुत फ़ायदा होने वाला है।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो साफ तौर पर मेरे साथ पूरी टीम थी चैम्बर की और साफ तौर पर उन्होंने क्लियर किया है कहने कि जो है एक अच्छी खबर जो है शॉपकीपर्स के लिए जो है नौ बजे का वक्त था, मगर नौ बजे के वक्त को बढ़ाकर अब दस साढ़े दस जो है कहीं ना कहीं जो है बढ़ा दिया गया है।
Thank you.
और आने वाले समय में यूँ कह सकते हैं कि आम जनता जिस तरह से आठ बजे के बाद खासकर शॉप शॉपकीपर्स की अगर हम बात करें तो वो घर से निकलकर कहीं डिनर्स के लिए लोग जाते थे, मगर उनके लिए कहीं ना कहीं खुशखबरी है। और साथ ही साथ ये भी बात करूँगा कि कोविड नाइन्टीन का खासकर ध्यान रखते रखते हुए आपको एस ओ पीज़ का तो पालन अभी भी करना है। कोविड जो है ख़त्म नहीं हुआ है, कोरोना ख़त्म नहीं हुआ है, तो उसी तरह से एस ओ पीज़ को आपको पालन ज़रूर करना है। और मैं ज़रूर एक बार फिर कहूँगा कि आपको सोशल डिस्टेंसिंग का पालन ज़रूर रखते हुए आप लोगों को अगर कहीं भी जाते हैं तो मास्क सैनिटाइजर्स का उपयोग ज़रूर करना है। तो ऐसी तमाम खबरों के लिए आप बने रहे JK24x7News के लिए। कैमरा पर्सन दीपक जी के साथ धन्यवाद।